देयम सदा परिवबग नेम भीष्ट दोहम तीरतास पदम से विवेराज जैनुतम सरण्यम वृत्यार्तिहम प्रनत पाले बबाब दिपोतम वंदे महापुरसुदे चरणारिविंदम जैसरी राधे आप सभी दर्सकों का हार्दिक स्वाकत है आप देख रहे हमारा खास कारीकरम गरहों की माया आज हम चर्चा करने वाले हैं आपके साथ सभी 12 रासी वालों के लिए एक अक्टूबर 2020 का रासी फल जो दर्सक हमसे नहीने जुड़ रहे हैं अभी वह हमारे कारीक हमारी वीडियो को लाइक करें और और अधिक से दिक सेयर करके अपने इश्ट मित्र अपने परिवार जनों को भी अवस्य पताएं आज हम चर्चा करेंगे मेश रासी अक्टूबर 2020 कैसा रहेगा उससे पहले आज का पंचांग एक अक्टूबर पुसुत नमास का अस्ट्रिन महा जो अधिक का महिना चल रहा है तीन बज़े तक एक बज़ के तीस मिनट से तीन बज़े तक डेड़ घंड़े का राहुकाल है इस समय कोई भी सुभकार अपना करें मेश रासी अक्टूबर 2020 कैसा रहेगा आपके लिए आज आप अने प्रिकार के हानिकार बिचारों के साथ में ब्यभार और आयोजन से थ हो परिशान कर सकती हैं कार्성을ता रहेगी थोड़ा सा प्रतिप्र आपके जीवन में जितने भी बाद विवाद जो चल रहें मंगल के लिए मंगल को अपने लिये मंंखल से संबने वस्तों सरकार कि रख़रों के लिए कार्यों में आज का दिन कैसा रहने वाला है नई कार्रे आरंब होने के साथ-साथ अन्य प्रकार की चीज़ें आपके मन में जो आ रहे हैं वो लाप्त राप्त कराएंगी स्वास्त भी थोड़ा बिगड़ा हुआ है उसको विचार करके थोड़ा अपनी मन और बानी और ब्यावार को थोड़ा सा ध्यान से यूज़ करें लोगों के साथ ब्यावार संपन रहें ब्यावसाय में जो आपत्ती खड़ी हो सकती है जो प्रसानिया आ रही है ब्यापार के लिए कारे के लिए थोड़ा सा समय आज आपका प्रसान रहेगा साम के समय थोड़ी से खुसकवरी मिल सकती है ब्यापार से समंद्ध थोड़ा से लाब मिल सकते हैं कोई अच्छी कॉला सकते है जाने कि कोई अच्छा ओडर आपको मिल सकता है साथ ही साथ आपको भगवती जहदंबा के चड़नों में एक नारियल अर्पन करने के वाद में अपनी मनों कामना बोलेंगे और भगवती को मत्था देख करके आएंगे तो निश्चित आपको सफल रहेंगे तोड़ा सा कार्य आपका व्यस्त रहेगा आज मन को प्रस्णता मिलेगी और मन में अनेक प्रकार के जो मनोंजन कार चल रहें जो आपके सहयोगी मित्र जन हैं उनसे भी आपको लाप्राप्त होगा इसलिए आज अपने घर में परिवार में समय वतीत करने का भी योग बनता है तोड़ा सा आपको मत्यान जाने के दुपैर के बाद में चिंता ग्रस्त हो सकते हैं या कोई फौन या कोई समाच्या सुन सकते हैं जिससे थोड़ी प्रसानी वाला मन रहेगा थोड़ी विवधाएं थोड़ी दुवधाई भी रह सकती हैं इसलिए आपका ज को पालक खिलाना चाहिए साप में गाय को ऊपर अपने हाथ तोड़ी देर के लिए घुमाना चाहिए अपनी रेखाओं को ठीक करने के लिए अब चर्चा करेंगे करकराशी के लिए जो करकराशी के जाता के उनका आज का बहुत बड़ा आर्तिक लाव हो सकता है आपकी प् जाने कि आपको पदमय ओनती ओपिस में अच्छा यस प्राप्त होगा साम के बाद जाने कि चार बजे के बाद में साम का जो समय है आपके लिए भार घूमने जाने का प्रोग्राम बन सकता है इस मित्रों के साथ गूमने फिरने का प्रोग्राम बन सकता है अपने परिवार अपने पत्नी अपने वच्चों के साथ भी कहीं जाने का प्रोग्राम बन सकता है और आप अपने बड़ों से बुजुर्गों से अपने पत्नी से विचार करके कोई कारे करेंगे तो आपको लापराप्त होगा आपका दामपत्य जीवन अनंद में रहेगा साथ ही साथ आपको चंद्रमा को ठीक रखने के लिए अपने साम के समय चंद्रमा की दर्शन करके ओम चंद्रमा सही नमा इस मंद्र का पाठ करें निश्चित आपको सफलता है मिलती रहेंगी अब जर्चा करेंगे सिंग रासी सिंग रासी रासी स्वामी आपके सूर है साहित कला के प्रति आज आपके मन में बहुत रूची रहेगी पेटे संबने जो परिशानियां जो चल रही है स्वास्थ जो आपका स्वास्थ जो थोड़ा सा खराब था थोड़ा ठीक होने लगेगा थोड़ा साम के समय आर्थिक संकट यह थोड़ा खर्चा का कोई कारवर बन सकत आपकी जो प्लानिंग हैं उनको आगे बढ़ाएं जो नोकरी पैसे वाले हैं जिन लोहों को अपने अपिस से काम मिले हुएं उन्हें सीग्रति सीग्र पूर्ण करें लाप लापत होगा अब चर्चा करेंगे कन्यारासी कन्यारासी राशस्वामी बुद्ध हैं आपके सार और मानसिक जो रूप से आपकी जो विवस्ता हैं बनी हुई हैं उनको आप अपने मन में थोड़ा इस्तिरता लाएं निश्चित आपके जो प्रोग्राम हैं अब आपको लाप देने लगेंगे फिर भी थोड़ी से दुवधाय चल नहीं थी माता पिदा परिवार की जनों उनकी तरब बार बार आपको परशानियां आ रही हैं स्वजनों से जो आपको परशानी या कश्ट परशानी आ रही है उसमें ठीक होगा दानानी के जो योग बने हुएं उनके लिए हर्स और लास में धन को खर्चना करें जिससे की आने वारे समय आपको परसानी हो सकती है साथ ही साथ यात्राओं में पैसा खर्च हो सकता है संतान और परिवार में भी पैसा खर्च हो सकता है स्वास्त के प्रति जो चिंता आपकी बने हुई है उसे छोड़ दें अब साथ आपका ठीक रहने वाला है साथ में आप स्री हनमान जी माराज की सिवा करते हुए भगवान स्री हनमान जी के चड़नों में आप गुलाब के फूल और एक नारियर अप्रण करें आपकी मनुकामना अवश्य पूर्ण होगी आप चचा का लेंगे तो लरासी आज का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला एक बिसेश आकष्ण बना हुआ है मन में जो अने करकार के भाव आ रहे हैं उनको सीग्रतिशी को पून करने का प्रयास करें गर में जो ग्रह कलेश का बातावरन था उसके लिए आप थोड़ा सा सांती का समय घर में थोड़ा सा गुस्सा थोड़ा चिलचिला पन जो आपको बना हुआ है उसके पती थोड़ा सा साबदान रहें किसी पर क्रोध ना करें किसी पर गुस्सा ना करें अपने मन का ध्यान लखें परिवार जनों का ध्यान लखें सा थोड़ा दौनों के बीच में मतवेद परसानी सकती है अब करेंगे ब्रचिक रासी राशिस्वामी के मंगल हैं परिवार जनों के साथ आपके उन्हेख परकार की मन में अनेख परकार की संभावना बनी सब्सक्राइब करेंगे मध्यान के बाद मन में जो गलानी है वो दूर होगी थोड़ा सा आनंद की प्राप्ति होगी मित्रों के साथ इसने जनों के साथ भी आपका मेल जो बर सकता है आपका जो प्रैंसरकल है वह भी आपका बढ़ने का योग बना हुआ है कोई अच्छी खुसकवरी आपको मिल सकती है साथ ही साथ आप परासिस्वामी मंगल है उसके लिए आप हनमान जलिसा का पार्ट करें और बजरंग बाल का पार्ट करने के बाद में अपनी मनो कामना भगवान स्री हनमान जी के चर्णों में रखें तो निश्चित आपके मनु का माहुल रहेगा दार्मिक इस्टल पर जाने का भी योग बन रहा है अपने परिवार जनों के साथ किसी मंदिर देवाले में जाकर पूजर अर्चना कर सकते हैं दांपत्र जीवन में अने प्रकार के सुक बने हुए हैं उनमें भी आपको अनंद मिलेगा मद्यान के बाद आपके परिवार जनों के साथ जो आपको अने प्रकार की ब्रांतियां बनी हुए थी वो दूर होने वाली हैं साथ ही साथ जो आप कार्रे में लगे हुए हैं जिस प्रकार का भी है आप ब्यापारी बर्ग हैं तो नोकरी पैसे बाले हैं तो या कोई छोटा कार्रे आप करत करेंगे तो निश्चित आपका व्यापपार प्रकति करेगा आपको लख्राप्त होंगे अब चैजा करेंगे मंगर्लांसी मंगर्लाशी कोट कटरी से संब्दित आपका आज मन में भेचेनी पैदा कर रहाएं तोड़ा ध्यान रखें आपका अने प्रकार के आपको लिए प्रशानी में डाल रहा है इसलिए मन और बानी प्रशानीया रहे हैं वह दूबधाय आपकी टलने लगेंगी बहां सबाल कर चलाएं साथ दाने चलाएं मद्यान के पष्चात स्वास्तिय संबंदित आपको सोधार होगा मन में प्रिशंद्था की प्राप्ति होगी पर पर भी थोड़ा सा अपने बाणी पर सहीं में रहें और मन में अपना यह भाव रखें कि आपको साड़े साती चल रही है और साड़े साथी के समय अनेक प्रकार के अक्षमात परसानियां कष्ट जो आ रहे हैं उनसे बचने का प्रयास करें अब चर्चा करेंगे कुम्बरासी समाजिक और आर्थिक छेत्र में आपको प्रगती मिलने का योग बना हुआ है परचित्म फत्रों से आपके साथवालों से भी मिलने का योग बना हुआ है परंतु मद्यान के वाद स्वार से सम्मन में थोड़ा सा दिक्कत रह सकती है परिवार में जो अने प्रकार के प्रस प्रशानी आ रही है उसके लिए आप अदालेतेकार्जों से बच कर रहें याने कोट कचसरी से बच कर रहें तब ही आप अपने धना को शुक में बीगू बशेई शुक्त सकते हैं वह मन प्रशाणी है जो कि श्टकराग समय चल रहाय आज के दिन थोड़ा-स आपका प्रशानी भरा रहेगा इस लिए ध्यान लखें सरी सएमणायाराज के मंदर जा शोंद्र दिर्शन करें ओम समसानि स्क पर गाराज है तो स्वह दिन ध्यांगे और चर्चा करेंगे उमीन राषी, जाशिर स्वामी आपके व्रस्पती हैं, विचारों में जो दिड़ता आपको नहीं बन रही है, उसमें थोड़ासा आप सहीये में सील रहें, थोड़ासा आप मन को इस्तिर करें, व्यवसाय में उच अधिकारियों से आपको लाप राप त सुखताय जाने कि किसी बड़े अधिकारी से मिल सकते हैं पदोनती के योग बने हुए ब्यापार संबंदी जो आपके अने प्रकार के आयो जाने अने प्रकार की जो सफलता हैं वह आपको अफ सुख दिलाएंगी घर परवार में में सुख संपत्ति रहेगी पिता और बड़ का सम्मान करें निश्यत आपका जीवन मंगल में होगा अपनी मानी को ही ब्राम देते हैं उससे पहले आपके निवेदन करते हैं जो दर्सक हमारे इस वीडियो को देख रहें आपको अगर अच्छा लगता है तो से अधिक सेदिक सेयर करें अपने परिवार स्वजन स्क्राइब बरें जिससे नेक्स्ट वीडियो जब हम आपको डालेंगे तो उसका नौटिफिकरसन आपको राप्त हो जैसरी राद है